शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में बदनापुर करमाड रेलवे स्टेशन के पास शुक्रवार की सुबह जब एक मालगाड़ी गुजर रही थी, तब उसने 16 से अधिक मजदूरों को कुचल दिया। इस हादसे में 16 मजदूरों की तो मौत हो गई, जबकि कुछ अन्य मजदूर घायल भी हुए हैं। मई की शुरुआत कई बुरी खबरों के साथ हुई। पहले देश में कोरोना वायरस के कहर ने रफ्तार पकड़ ली और अब लॉकडाउन के कारण मजदूरों पर लगातार संकट मंडराता नजर आ रहा है। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में प्रवासी मजदूर एक हादसे का शिकार हो गए। औरंगाबाद रेल हादसे में 16 मजदूरों की मौत, शिवराज सिंह चौहान ने किया मुआवजे का ऐलान। कोरोना वायरस के कहर, लॉकडाउन की आफत और रोजगार के ठप होने की सबसे अधिक मार गरीब मजदूरों पर पड़ी है। लॉकडाउन की वजह से काम बंद हुआ तो लाखों की संख्या में मजदूर जहां थे वहां रुक गए। कुछ ज्यादा दिन नहीं रुक पाए तो पैदल घर की ओर रवाना हुए। ऐसे ही करीब 16 मजदूर जो घर पहुंचने की आस में पैदल ही रवाना हुए थे, एक हादसे का शिकार हो गए और उनकी मौत हो गई। भारतीय रेलवे की ओर से जारी प्रेस रिलीज के मुताबिक जिन मजदूरों की मौत हुई है वो सभी मध्य प्रदेश के रहने वाले थे और महाराष्ट्र के जालना में एसआरजी कंपनी में कार्यरत थे। 5 मई को इन सभी मजदूरों ने जालना से अपना सफर शुरू किया। पहले ये सभी सड़क के रास्ते आ रहे थे, लेकिन औरंगाबाद के पास आते हुए उन्होंने रेलवे ट्रैक के साथ चलना शुरू किया। करीब 36 किलोमीटर तक पैदल चलने के बाद जब सभी मजदूर थक गए थे तो ट्रैक के पास ही आराम के लिए लेट गए और वहीं सो गए। इनमें से 16 लोग ट्रैक पर सोए हुए थे, दो बराबर में और बाकी तीन कुछ ही दूरी पर सोए थे। इन्हीं में से 16 की मौत हो गई है, बाकी जो घायल है उन्हें अस्पताल पहुंचाया गया है। गौरतलब है कि 24 मार्च को जब लॉकडाउन का ऐलान हुआ था तब लाखों की संख्या में मजदूर फंस गए थे। उसके बाद कई मजदूर पैदल ही सैकड़ों किलोमीटर चलकर अपने घर के लिए रवाना हुए। बीते दिनों में राज्य और केंद्र की ओर से बस ट्रेन की व्यवस्था की गई, लेकिन मजदूरों की संख्या इतनी ज्यादा है कि नंबर आने में ही लंबा वक्त लग रहा है। इस हादसे के बाद अब रेल मंत्रालय की ओर से जांच के आदेश दिए गए हैं, जबकि प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से सभी मृतकों के परिजनों को 5-5 लाख रुपयों का मुआवजा देने का ऐलान किया है। साथ ही घायलों के इलाज पर नजर रखी जा रही है। देश के कई हिस्सों से इन दिनों ऐसे कई मामले सामने आए हैं जहां पैदल ही घर जा रहे मजदूरों के साथ कोई हादसा हुआ है या फिर उन्होंने भूख प्यास की वजह से दम तोड़ दिया हो। एक और कोरोना का कहर तो दूसरी ओर इस तरह गरीब मजदूरों पर आई आफत से हर कोई चिंतित है। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।